एरवावी एरवावी।
ज़ोया और अरमान ने माँ की क्लिनिक में सब कुछ उथल पुथल कर डाला है। अगर माँ को पता चल गया तो उनकी खैर नहीं। क्या वो आपसी मनमुटाव भुलाकर मिलजुल कर हल निकाल पाएँगे? <laughs> सुनते हैं एक प्यारी सी कहानी, Ek Paheli Sa Kankal. Original story The Bone Puzzle by Lavina Mahbubani. चित्र बनाए हैं Rajasee Ray और हिंदी में अनुवाद किया है Rishi Mathur. ये Pratham Books प्रकाशन की पेशकश है। कहानी सुना रही है Asawari Doshi. और ऐसी बहुत सारी प्यारी सी कहानियाँ सुनने के लिए हमारी वेबसाइट पर ज़रूर आइएगा www.books-that-speak.com। चलिए मिलते हैं ज़ोया और अरमान से। मेरे बाल खींचना बंद करो, ज़ोया चिल्लाई। पहले तुम मुझे मोटू कहना छोड़ो, अरमान अपनी बहन पर चीखा। बच्चों तमीज से रहो, माँ ने कहा। ध्यान रखो कि तुम मेरी क्लिनिक पर हो, बाहर मरीज इंतजार कर रहे हैं, तुम दोनों उन्हें चैन से रहने नहीं दे रहे हो। लेकिन माँ, बहुत हो गया। अब अगर मुझे तुम दोनों में से किसी की भी आवाज सुनाई दी तो मैं तुम दोनों को सजा दूँगी, माँ ने सख्ती से कहा। एक, दो, तीन। कुछ सेकंड्स बिना किसी आहट के बीते और फिर, ये तुम्हारी गलती है ज़ोया, तुम इतनी बेवकूफ कैसे हो सकती हो? बेवकूफ तुम किसे कह रहे हो घोचू? तुम्हें तो ये भी नहीं पता है कि बेवकूफ शब्द कैसे लिखा जाता है। मुझे उल्टा सीधा मत बको, मैं माँ को बता दूँगा, अरमान ने ज़ोया की बाह पर चुटकी काटते हुए कहा। चुगलखोर कहीं के, अपने भाई को धक्का देते हुए ज़ोया बोली। अरमान लड़खड़ा गया, उसके पैर जमे नहीं रह सके और पीछे की ओर गिरने के साथ उसका सिर किसी सख्त चीज से टकराया। खड़ाक! अरे नहीं! ज़ोया और अरमान फर्श पर बिखरी हुई हड्डियों को देखते ही रह गए। देखो तुमने माँ के मॉडल कंकाल का क्या हाल कर दिया, परेशान ज़ोया ने कहा। ये सब तुम्हारा किया धरा है, तुम्ही ने मुझे धक्का दिया था ना, अरमान चिल्लाया। भलाई इसी में है कि हम जल्दी से कुछ करें, वरना हम दोनों ही मुश्किल में पड़ जाएँगे, ज़ोया ने कहा। अरमान ने सिर हिलाया और एक हड्डी उठा ली। ये ये खोपड़ी की हड्डी हो सकती है। इसमें दो बड़े गड्ढे हैं जो आंखों के लिए होते हैं, एक है जो नाक के लिए होगा और उसके नीचे दांत भी है। तुम ठीक कह रहे हो, ज़ोया ने कहा। इसमें कोई शक नहीं कि ये खोपड़ी की ही हड्डी है।
ये हड्डियाँ तो किसी पहेली की तरह है। हमें बस तय करना है कि कौन सी हड्डी किस जगह की है। तुम्हारे हिसाब से ये हड्डी किस जगह की है? पिंजरे की सलाखों जैसी हड्डियाँ उठाते हुए ज़ोया ने पूछा। हम्म देखो, अरमान ने हाथ से अपने सीने को टटोलते हुए कहा, मुझे लगता है ये इसके पिंजरे जैसी हड्डियाँ सीने की है और इस, इससे ठीक नीचे वाली जगह पेट की होगी। ज़ोया ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाकर हामी भरी। दोनों ने पिंजरे की सलाखों जैसी उन हड्डियों को उठाकर स्टैंड में अपनी जगह लगा दिया। इस हड्डी को देखो, ये छोटी छोटी हड्डियाँ उंगलियों की लग रही है है ना? ज़ोया ने छोटी छोटी हड्डियाँ हाथ में लेकर अरमान के आगे घुमाते हुए पूछा, मुझे लगता है कि ये हाथ की हड्डी है, ऐसी ही दूसरी हड्डी जल्दी से ढूंढ सकते हो? तुम्हें कैसे पता कि ये पैर की हड्डी नहीं है? अरमान ने पूछा। मेरी ओर देखो। ज़ोया ज़मीन पर हथेली रखकर वहीं बैठ गई। अरमान को हाथ की दूसरी हड्डी और पैर की दोनों हड्डियाँ ढूँढने में जरा भी देर नहीं लगी। हाथ की हड्डियाँ पैर की हड्डियों से छोटी होती है। यस, हम गलत नहीं है, अरमान ने कहा। ज़ोया ने पंजों के बल खड़े होकर बाजुओं की हड्डियों को उनकी जगह लगाया, जबकि अरमान ने पैरों की हड्डियों को कंकाल के मॉडल पर सही जगह लगाया। बाहर मरीज़ से बात कर रही माँ की आवाज़ उन्हें सुनाई दी। वे आराम करने और अगले हफ़्ते फिर आकर दिखाने को कह रही थी। ऐसा लग रहा था कि मरीज़ जाने ही वाला है। इधर कंकाल की खोपड़ी लगाना बाकी था। ओहो, वहाँ तक तो पहुँचना मुमकिन भी नहीं है। जल्दी करो अरमान, वो कुर्सी इधर खींचकर लाओ, ज़ोया ने फुसफुसाकर कहा। वो कुर्सी पर चढ़ी और खोपड़ी को कंकाल के ठीक ऊपर रख दिया। अरमान ने झटपट कुर्सी को खींचकर वापस अपनी जगह पर रख दिया। बस आखिरी क्षणों में हम कामयाब हुए, ज़ोया ने अरमान को गले लगा लिया। तभी माँ आ गई। तुम दोनों को गले मिलते देख मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आ, मेरा आज का काम हो गया है, चलो आइसक्रीम खाने चले, वो बोली। हम्म, वैसे तुम दोनों ने कंकाल के हड्डियों को सही ढंग से लगाकर बड़ी होशियारी दिखाई, माँ ने कहा। ज़ोया और अरमान हैरानी से एक दूसरे का मुँह देखने लगे। माँ को कैसे पता चला? हम्म, कंकाल पर खोपड़ी उन्होंने टेढ़ी मेढ़ी रखी थी, उससे पता चला।
हड्डियों की दिलचस्प बातें। हमारे हाथों में शरीर के किसी भी दूसरे हिस्से से ज़्यादा हड्डियाँ होती है। हाल के जन्मे बच्चे के शरीर में करीब 300 हड्डियाँ होती है, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, हमारी कई हड्डियाँ एक दूसरे से जुड़ जाती है और गिनती 206 रह जाती है। शरीर की सबसे लंबी हड्डी जांघ की हड्डी है। शरीर की सबसे छोटी हड्डी कान के अंदर होती है। जहाँ दो हड्डियाँ एक दूसरे से मिलती है, उसे जोड़ कहते हैं।
आ, कहानी खत्म, मुझे और एक सुननी है, उसके बाद और एक। अच्छा अच्छा, आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ www.books-that-speak.com पर। एरवाई एरवाई।